जय हिंद। आज के इस सेशन में हम लोग देखेंगे B A N S one eighty four के most important question with explain को देखेंगे, जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है आगामी परीक्षा परीक्षा के दृष्टिकोण से। ठीक है, देखिए, और B A N S one eighty four के आज नेक्स्ट क्लास है। इससे पहले भी कई क्लास हो चुकी है, जो भी तक पिछली क्लासेस नहीं देखे उसको जरूर देख लीजिए। इसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया B A N S one eighty four के नेम से, और प्लेलिस्ट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और मैंने क्या किया, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पिन करके सबसे ऊपर में इसको लिंक में डाल दिया है, जिससे कि आप आसानी तरीके से उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आसान तरीके से सारे के सारे क्लासेस कर सकते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग सेकेंड क्लास देखेंगे। ठीक है, सेकेंड क्लास, इससे पहले वन क्लास हो चुकी है, फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देख चुके थे, उसमें महामारी विज्ञान क्या है उसके बारे में हम लोग संक्षेप में टिप्पणी किए थे, जो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो उसको भी आप सभी जरूर कवर कीजिए। ओके, तो आज के सेशन भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। और आप सबों को मैं बता दे रहा हूँ कि असाइनमेंट के जो क्वेश्चंस होती है, ये लेटेस्ट असाइनमेंट वाली क्वेश्चंस है, जो अभी जून ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री के लिए है, उससे इसका क्वेश्चंस पेपर है। और इसके जो है ना असाइनमेंट के क्वेश्चन से भी कम से कम एक से दो क्वेश्चन लगभग लगभग सब्जेक्ट में मैंने देखा देखा गया है कि एग्जाम में डायरेक्टली पूछा जाता है। तो आप सभी को मैं यही कहूँगा कि असाइनमेंट के क्वेश्चन को कभी भी इग्नोर मत करना, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो। ठीक है, उससे भी काफ़ी ज़्यादा आपको सहायता मिल जाएगी परीक्षा में। ठीक है, तो उससे भी लगभग एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलती है। तो हम लोग चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आज हम लोग देखेंगे क्वेश्चन नंबर सेकंड को, सार्वजनिक स्वास्थ्य के प्रमुख विषयों के संक्षेप में चर्चा कीजिए। देखिए, सबसे पहले कहा था सार्वजनिक। सार्वजनिक होता क्या है, आप सभी समझ सकते हो कि सार्वजनिक मतलब होता है कि जिसमें कई लोगों का समूह होता है, संगठन होता है, और उसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं, उसके बारे में जो मुद्दे, जैसे इसमें यहाँ कहा जाता है सार्वजनिक स्वास्थ्य, यानी कि समूह हो गया, संगठन हो गया, ये एक प्रकार का समाज समझ सकते हो। समाज में भी एक सार्वजनिक तरीके से होता है। जैसे आप सभी समझ सकते हो कि जैसे मान के चलो एक समाज में है, समाज है, ठीक है, समाज में जो है एक, एक मेला लगने वाला है, कोई यज्ञ होने वाला है, ठीक है, तो यज्ञ जो है ना काफ़ी ज़्यादा भयानक होने वाली है। तो क्या एक अकेले इंसान जो है इतने बड़े मेला को करवा सकता है? नहीं कर सकता है। तो इसके लिए एक प्रकार का जो ना सही समाज के जो ना मिल के इसमें किया जाता है, जो कहा जाता है कि सार्वजनिक, यानी कि सार्वजनिक मेला। ठीक है, ठीक है, तो आप सभी बोर्ड में भी देखते होंगे सार्वजनिक लिखा होगा, तो वही बातें यहाँ भी है, जो कि सार्वजनिक स्वास्थ्य, मैंने एक एग्जाम्पल लिया मेला के बारे में, ठीक है, यहाँ पे सार्वजनिक स्वास्थ्य की चर्चा किया जा रहा है, यानी कि सार्वजनिक स्वास्थ्य लोगों और उनके समुदाय के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने और सुधारने के लिए समर्पित है। यानी कि जो लो, लोगों को जागरूक किया जाता है हेल्थ के विषय में, जो है उसके स्वास्थ्य के विषयों में क्या हम लोग को करनी चाहिए, क्या क्या अपनानी चाहिए, कैसे कैसे, जैसे कही जाते हैं ना योगा योगा कीजिए या आप आप जैसे कि एक्सरसाइज कीजिए, ये सभी एक स्वास्थ्य के लिए आपका जो मार्गदर्शन किया जाता है, सुधारने की जो है समर्पित किया जाता है, इसके बारे में कहा गया है। समझ सकते हो यहाँ तक, समझ गए? ठीक है, चले आगे कहा जा रहा है सार्वजनिक स्वास्थ्य विशेषज्ञ बीमारियों पर शोध करने, महामारियों से निपटने, स्वास्थ्य कर्मकारों को विकसित करने, स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुँच पहुंच बढ़ाने और आबादी को उचित स्वास्थ्य देखभाल के बारे में शिक्षित करने के लिए काम करते हैं। ये स्वास्थ्य जो है महामारी, जैसे कि आप सार्वजनिक स्वास्थ्य जो होता है ये साइंटिस्ट के द्वारा कई बीमारियों का शोध करता है, इसके बारे में जानकारियां प्राप्त करती है, एकत्रित करती है। जैसे महामारी हो गया, अभी लेटेस्ट महामारी था अपना कोरोना वायरस, उसके बारे में उसे निपटने के लिए क्या क्या चीज़ें अपनानी होगी, ये भी आप सुने ही होंगे न्यूज़पेपर न्यूज़ में, आप जानते ही होंगे, फॉलो अप करते होंगे। गर्म पानी पीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा मतलब कि हेल्दी खाना की खाइए, इस तरह से कहा जाता है ना कि आपके स्वास्थ्य के लिए जो जागरूक करना, तो वे सभी चीज़ें, ये तमाम बिंदुएं इस पर निहित है। ओके, उसके बाद कहा जाता है आगे, सार्वजनिक स्वास्थ्य में व्यक्तियों, समुदायों, संगठनों और पूरी आबादी पर रक्षा करना शामिल हो जाता है। यानी समुदाय में जो है सार्वजनिक स्वास्थ्य मतलब अभी जस्ट बताया मैंने कि व्यक्तियों हो गया, समाज हो गया, सोसाइटी हो गया, समुदाय हो गया, परिवार हो गया, इसके आबादी की इसकी सुरक्षा के लिए जो काम करती है इसमें शामिल है सार्वजनिक स्वास्थ्य। समझ गए यहाँ तक कि आप। उसके बाद आगे कहा जाता है कुछ निश्चित का मुख्य कार्य है, कुछ निश्चित जो है मुख्य कार्य है सार्वजनिक स्वास्थ्य के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए मौलिक है। जो सार्वजनिक स्वास्थ्य के जो है एम है, लक्ष्य है, उसको प्राप्त करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मौलिक है। ठीक है, इन्हें आवश्यक सार्वजनिक स्वास्थ्य कार्यों, इन्हें आवश्यक स्वास्थ्य सार्वजनिक कार्यों जिसको हम लोग कहते हैं ई पी एच एफ के रूप में संदर्भित किया जाता है और हर जगह सार्वजनिक स्वास्थ्य पेशेवरों के काम को निर्देशित करते हैं। सार्वजनिक स्वास्थ्य के मुख्य कार्य शामिल हैं, जिसमें से इसमें सार्वजनिक स्वास्थ्य के क्या क्या कार्य हैं वो देखते हैं। जैसे कहा जाता है मूल्यांकन, मूल्यांकन करना एक स्वास्थ्य सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए एक मुख्य कारण है। ठीक है, और कहा जाता है नीति का विकास, नीति का विकास हो गया, बीमा हो गया, कहता ना एल आई सी करवाओ जीवन जीवन के साथ और जीवन के बाद, जीवन के साथ भी और जीवन के बाद भी, ना वही कहा जाता है जीवन के साथ भी जीवन के बाद भी, तो वही है बीमा सब ये सार्वजनिक स्वास्थ्य के लिए जागरूक करवाता है, इसका मुख्य कार्य है, मुख्य लक्ष्य है। ओके, उसके बाद कहा जाता है साथ में ये कार्य सामूहिक कार कार्यवाही के माध्यम से अधिक से अधिक अच्छे के स्वास्थ्य को बहाल करने, सुधारने, बढ़ावा देने और संरक्षित करने के लिए मिलकर काम करते हैं। ये सार्वजनिक मतलब समूह मिलकर सारे काम करते हैं, तभी कोई चीज़ों को जो हम लोग दूर कर सकते हैं, इससे हम लोग कामयाब हो सकते हैं, इसके बारे में कहा गया है। विशेषज्ञों के अनुसार मतलब साइंटिस्टों के अनुसार, डॉक्टरों के अनुसार जो है ना सार्वजनिक स्वास्थ्य के लक्ष्य हैं, इनमें से जो सार्वजनिक स्वास्थ्य के लक्ष्यों के बारे में बताया गया है इनमें से है जैसे रोग के प्रकोप को रोके, रोग के प्रकोप को जो है ना रोकना और उसको प्रसार को कम करें, यानी कि उसका रोग जो भी हो रोग है उसको फैलने से रोको। उसके बाद इसके प्रसार जो है ना इसको प्रसार को भी कम करें, यानी कि एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह जाने से इसको रोका जाए। जैसे कहा जाता था ना कोरोना वायरस में, कोरोना वायरस के टाइम में आप घर से बाहर ना निकलें, यदि आपको कोरोना है तो आप सचेत रहें, डॉक्टर से मिलें, हॉस्पिटल में कैद रहें, ठीक है। और क्वारंटाइन कर दिया जाता था जिसको भी कोरोना होता था, वो इसलिए कि इस जो ना कहीं आपसे कहीं और दूसरा को ना हो जाए, तो उसी को कहा जाता है प्रसार को कम करें, ठीक है, फैलाने में आ, मतलब कम करें। ओके, उसके बाद कहा जाता है पर्यावरण खतरों और खतरों से रक्षा करें और अच्छे स्वास्थ्य व्यवहार और रोकथाम के उपायों को बढ़ावा देना, और उसके बाद अपवादों अपवादों का जवाब देना, उसके बाद समुदायों को उन, उनसे उभरने में सहायता करना। बैकग्राउंड से जो भी साउंड आ रही हो उसको इग्नोर कीजिएगा, आप सभी मेरी बातों को ध्यानपूर्वक सुनिए, ठीक है। अगर मैं बैकग्राउंड के माध्यम माध्यम से चलूँ तो मैं क्लासेस नहीं करवा पाऊंगा, ठीक है। तो आप सभी मेरी आवाज़ों के माध्यम से चलें। उसके बाद कहा जाता है स्वास्थ्य सेवाओं की पहुंच और गुणवत्ता सुनिश्चित करें। ये सभी जो ना सार्वजनिक स्वास्थ्य के लक्ष्य हैं, बहुत महत्वपूर्ण लक्ष्य हैं। इसमें आपको कम से कम अगर ये क्वेश्चन पूछे जाए तो कम से कम तीन से चार जो लक्ष्य जरूर बताएं, आपको अच्छे खासे मार्क्स मिलेंगे। ओके, उसके बाद कहा जाता है कि इसमें हम लोग और जो है ना सार्वजनिक स्वास्थ्य के तीन मुख्य कार्य और उनके अर्थ बताए हैं इसके जो है ना सार्वजनिक स्वास्थ्य के बारे में, ठीक है। इसके अलावा जो तीन ऐसे महत्वपूर्ण लक्ष्य बताए हैं और उसके अर्थ को भी बताया गया है, तो हम लोग एक एक करके देखते हैं। जैसे पहला कहा जाता है आकलन, ठीक है। आकलन को में क्या कहा जाता है, आकलन में कहा जाता है आकलन में स्वास्थ्य समस्याओं के बारे में जानकारी का संग्रह और विश्लेषण शामिल है, ठीक है। इसका मतलब यह है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य पेशेवर स्वास्थ्य देखभाल और रोकथाम से संबंधित समुदायों के लिए स्वास्थ्य स्थितियों, संभावित जोखिमों और संसाधनों पर शोध करने के लिए काम करते हैं। तो ये आकलन के बारे में ये सभी कही गई है कि इसमें देखभाल हो गया, रोकथाम हो गया, इससे संबंधित जैसे कोई संभावित जोखिम हो गया, संसाधन को, इसको लिए हम लोग काम करते हैं, इसको आकलन किया जाता है। आकलन मतलब समझ सकते हो ना कि आकलन करना होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें आकलन करो, इसके बारे में जानकारियाँ प्राप्त करो। आकलन सार्वजनिक स्वास्थ्य पेशेवरों को बीमारी, चोट, मृत्यु के रुझानों की पहचान करने में सक्षम बनाता है। यानी कि आकलन मतलब आपकी कौन सी बीमारी है या चोट है या मृत्यु के रुझान है, इसके बारे में आकलन किया जाता है, इसमें सख्त सुरक्षा करता है, ठीक है। और साथ ही उन कारकों के बारे के कारणों को, जैसे कि जो इन घटनाओं का कारण बनते हैं, जैसे रोग नियंत्रण और रोकथाम केंद्र C D C C D C ठीक है, द्वारा उद्धृत के अनुसार इस समारोह की आवश्यकता सेवाएं इस प्रकार हैं, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है स्वास्थ्य समस्याओं की पहचान करने और उन्हें हल करने के लिए पर्यावरण और स्वास्थ्य की स्थिति का निगरानी करें। जो है ये इसकी समस्याओं को सुधारने के लिए, इसकी समस्याओं का पहचान करने, इसके पहचान करने के लिए जो है क्या करना चाहिए, पर्यावरण जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और स्वास्थ्य की स्थिति के बारे में निगरानी रखें, ठीक है। उसके समुदायों में पर्यावरण स्वास्थ्य समस्याओं और स्वास्थ्य खतरों की पहचान करना और उनकी जाँच करना, ये आपका आकलन में निहित है। उसके अगला आगामी जो है अगला पॉइंट कहा जाता है नीति विकास। जैसे कि अभी हम लोग आकलन हो गया, आकलन कहा जाता है तो क्या, मूल्यांकन, ठीक है, मूल्यांकन हो गया, आकलन हो गया। उसके बाद नीति विकास, सेकंड में हम लोग देखेंगे नीति विकास, ठीक है। यहाँ पे देखिए ध्यानपूर्वक सुनिए, आपका जाता है कि सार्वजनिक स्वास्थ्य का आकलन करने वाले करने वालों द्वारा एकत्रित की गई जानकारी के साथ नीति विकास शुरू हो सकता है। यानी सार्वजनिक स्वास्थ्य का आकलन जो है, जैसे आकलन बताया अभी, आकलन करने के वालों के द्वारा एकत्रित की गई जानकारी जो भी आकलन करने के बाद पता चलता है। जैसे आपको मैं एक टॉपिक दे दूंगा, ठीक है, कि आप जो है ना एफ सी एस के बारे में आकलन करें, आपको क्वेश्चन भी पूछा जाता है, आकलन करें, ठीक है, तुलनात्मक करें, इस तरह से आकलन किया जाता है, इसके बारे में जानकारियाँ एकत्रित करें। तो सार्वजनिक स्वास्थ्य के बारे में आकलन करने के बाद कहा जाता है कि इसमें जितनी भी जानकारियाँ हो मिलती है उसको हम लोग एकत्रित की जाएंगे। एकत्रित की जाने के साथ साथ जो है नीति विकास का शुरू हो सकता है, ठीक है। ये आकलन करने के बाद जो है नीति विकास का कार्य शुरू होगी। उसके बाद कहा जाता है नीति विकास में सार्वजनिक स्वास्थ्य उपायों पर निर्णय लेने के लिए सूचना साझा करने, परामर्श और भाग नागरिक भागीदारी की प्रक्रिया शामिल है। ओके, सार्वजनिक स्वास्थ्य में हितधारक स्वास्थ्य समस्याओं, कार्य कार्यक्रमों और खतरों के बारे में उपलब्ध जानकारी को तोलते हैं। इसके बारे में जो जितनी भी खतरा हो गया, जितने भी कार्यक्रम हैं, इसके बारे में हम लोग तुलना करते हैं, तोलते हैं कि कौन से कैसे खतरे हैं, ठीक है। उसके और आगे निर्णय लेते हैं कि सार्वजनिक हित की सेवा के लिए कौन से हस्तक्षेप या नीतिगत निर्णय उपयुक्त करें। हम लोग सबसे पहले आकलन करते हैं कोई भी चीज़, मान के चलो आपका तबीयत खराब है, तबीयत खराब है तो क्या मतलब आ, अपने मन से कुछ से कुछ सब दवाई खा लोगे? नहीं ना। इसके लिए आप क्या करोगे, सही तरीके से जांच पड़ताल करवाओगे, आखिर मुझे हो क्या रहा है, ठीक है। उसके बाद उसके अनुसार आप दवाई मेडिसिन खाओगे। तो उसी तरह इसमें भी कहा जा रहा है, समझ रहे हो, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है पर्यावरण स्वास्थ्य के मुद्दों के बारे में लोगों को सूचित करें, शिक्षित करें और उन्हें स्वस्थ बनाएं, सशक्त बनाएं, ठीक है, आपके लिए बड़ी निर्देश है। उसके बाद कहता है स्वास्थ्य समस्याओं की पहचान करने और उन्हें हल करने के लिए सामुदायिक भागीदारी और कार्यों को गतिशील बनाना। उसके बाद ऐसी नीतियां विकसित करें जो व्यक्तिगत और सार्वजनिक पर्यावरण स्वास्थ्य प्रयासों का समर्थन करे। ये आप सभी समझ सकते हो, नीति विकास के अंतर्गत निहित है। उसके बाद कहता है लास्ट पॉइंट है आपका आश्वासन। आश्वासन मतलब होता है ना कि भाई होता है ना आश्वासन देना, भाई ठीक हो जाओगे, चिंता मत करो, सब ठीक होगा, ऊपर वाले की दुआ से सब ठीक होगा, ठीक है, वही होता है आश्वासन। इसमें देखिए क्या जाता है, सार्वजनिक स्वास्थ्य का तीसरा मुख्य कारण कार्य जो है आश्वासन है, जिसमें यह सुनिश्चित करने के लिए सक्रिय प्रयास शामिल है कि समुदाय स्वस्थ और संरक्षित हैं, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है सार्वजनिक स्वास्थ्य आश्वासन वाले लोग लोगों और उनके समुदायों को स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने का काम करते हैं। यह ये यह जो है सुनिश्चित करने का है करते हैं कि ये स्वास्थ्य सेवाएं उच्च गुणवत्ता वाली ही और समुदाय के सदस्यों की आसानी से सुलभ हो। और इसके अतिरिक्त आश्वासन में समर्पित कार्यक्रमों, आयोजनों, अभियानों और अन्य रणनीतियों के माध्यम से सार्वजनिक स्वास्थ्य का प्रचार और संरक्षण शामिल है, ताकि आबादी में स्वास्थ्य और कल्याण की रक्षा की जा सके। सी टी पी स्पष्ट करता है कि इन सेवाओं के लिए के लिए है। देखिए आप आसानी तरीके से समझ सकते हो। आप आप रियल में नहीं देखोगे तो अलग बात है, लेकिन आप मूवी में जरूर देखे होंगे। आप जैसे कैंसर संस्थान है, ठीक है, कैंसर पेशेंट का एक बहुत सारा संस्थान है, उसके बाद इसमें देखिएगा जहाँ कैंसर पेशेंट का संस्थान होगा ना, वहाँ रेगुलर कोई ना कोई प्रोग्राम होती है, कोई ना कोई बाहर से आके जो ना आपको जो ना मोटिवेट करता है कि नहीं आप जंग लड़ सकते हो, ये कर सकते हो, वो कर सकते हो, इसके बारे में। तो वही आश्वासन के माध्यम, ये इसके माध्यम से आप आश्वासन को भी समझ सकते हो, ठीक है। तो ये आश्वासन के बारे में दिया गया है। उसके बाद कहा जाता है ऐसी नीतियां लागू करें जो पर्यावरण स्वास्थ्य की रक्षा करे और सुरक्षा करे, ठीक है। ये सब बातें उसमें आपको कहा गया है। लोगों को आश्वास आवश्यक स्वास्थ्य सेवाओं से जोड़े और अन्यथा उपलब्ध होने पर इन स्वास्थ्य सेवाओं का के वितरण को आश्वासन दे। समुदायों की मदद के लिए एक सक्षम पर्यावरण स्वास्थ्य कार्यबल का आश्वासन दे। स्वास्थ्य सेवाओं की प्रभावशीलता, पहुंच और गुणवत्ता का मूल्यांकन करें। पर्यावरण स्वास्थ्य समस्याओं के लिए अनुसंधान और नवीन संसाधनों की पहचान करें। ये सारे पॉइंट्स जो हैं ये आपके सार्वजनिक स्वास्थ्य से संबंधित हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग नेक्स्ट जो सेकंड क्वेश्चन थी उसको हम लोग देख चुके हैं, संक्षेप वर्ण संक्षेप रूप में वर्णन कर चुके हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट सेशन में देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा आपका भारत में राष्ट्रीय स्वास्थ्य कार्यक्रम, इसके बारे में हम लोग आगामी सेशनों में देखेंगे, ठीक है। आज के सेशन में बस इतना ही रहने देंगे और I hope कि जो ये आज का सेशन था और आप सभी बेहतरीन तरीके से समझ चुके होंगे। अगर आपके परीक्षा में अगर इस सवाल पूछा जाएगा तो आप आसानी तरीके से सरल भाषा में भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में बस इतना ही। और जो भी इस चैनल में पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन को हिट कर देना। सेशन अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा, कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।